किसी ने पूछा, ऐसा क्या है इस पटिया में जो इसे धरोहर कहा जाए?
किसी शहर या समाज की सभ्यता और संस्कृति की राजनैतिक विरासत या सार्वजनिक संपत्ति जो स्वतंत्रता से पहले और बाद की सभी घटनाओं की साक्षात गवाह है, अब हमारे बीच नहीं है। आइए इसके इतिहास को समझने की कोशिश करते हैं।
पटिया वह भी राजनैतिक धरोहर, क्या ये संभव है? जी हाँ। त्रिपोलिया चौक घंटाघर के नीचे एक चार गुना टू की एक पटिया थी। 6 मार्च 1941 को तत्कालीन गवर्नर जनरल सर मौरेस हैलट ने इसका उद्घाटन किया था। पटिया के नीचे उद्घाटन का पत्थर भी लगाया गया था। स्वतंत्रता संग्राम के दिनों में रोज शाम आठ बजे के बाद यहां क्रांतिकारियों व नेताओं का जमघट लगता। ये क्रम 1941 से उन्नीस तक जारी रहा। टाउन हाल से चौक घंटाघर तक रोजाना सुबह शाम पब्लिक एड्रेस सिस्टम से समाचार वाचने का काम होता था। स्वतंत्रता मिलने के बाद इसे गुलामी की निशानी मान तोड़ दिया गया। लेकिन एडवोकेट श्री भगवती प्रसाद सक्सेना के पुत्र श्री मैकूलाल ने अपने पिता की स्मृति में इसका पुनर्निर्माण करवाया। farrukhabad में आज के राजनैतिक सफर की दास्तान यहीं से शुरू होती है। ये पटिया शहर का राजनैतिक थर्मामीटर था जिससे शहर की राजनैतिक सरगर्मी मापी जाती थी। रोज देर रात तक पटिया जमघट लगता। राजनैतिक मुद्दों पर गर्मा गर्म बहसें होती। उन्नीस सौ बावन में नेहरू जी कांग्रेस के अधिवेशन में भाग लेने टाउन हॉल आए थे। इसी पटिया पर नेहरू का आदर सत्कार किया गया था। दौरे के बाद अहमद रोड को लोगों ने नेहरू रोड नाम दे दिया। मुझे पटिया जमघट में सन उन्नीस सौ बासठ की चाइना वार, पाकिस्तान की उन्नीस सौ पैंसठ व उन्नीस सौ इकहत्तर की वार पर टिप्पणियां आज भी याद है। खुर्शीद आलम खान, सलमान खुर्शीद, दयाराम शाक्य, ब्रह्मदत्त द्विवेदी, विमल तिवारी, विजय सिंह, अटल बिहारी वाजपेयी व डॉक्टर लोहिया आदि अनेकों नेताओं ने यहां जमात लगा अपनी राजनीति की है। लोहिया के चुनाव में उस समय देश के हर तेज तर्रार नेता ने पटिया जमघट में हिस्सा लिया है। तत्कालीन जनसंघ का राजनैतिक भविष्य इसी पटिया से शुरू हुआ था। अरविंद केजरीवाल की नई पार्टी की शुरुआत भी इसी पटिया से हुई है। इमरजेंसी में पटिया सूनी हो गई क्योंकि सभी नेतागण अंडरग्राउंड हो गए थे। ये पटिया चौरासी के दंगों की साक्षात गवाह है। बिना किसी राजनैतिक द्वेष के विभिन्न दलों के नेताओं की पटिया बैठक में एकमत दृढ़ निश्चय की वजह से शहर में शांति बहाली हुई थी। वास्तव में इस पटिया ने सन 1941 से 2023 तक के अपने सफर में शहर को बनते बिगड़ते देखा है। अब इस बुलडोजर को क्या मालूम कि इस पटिया की हैसियत क्या है। अनजाने में प्रशासन द्वारा इसको बेरहमी से ध्वस्त करा दिया गया। प्रशासन से अनुरोध है कि निशानी के तौर पर आगे पीछे कहीं भी इस पटिया का पुनर्निर्माण करा शहर के राजनैतिक सफर को ऐसे ही चलने दें।